हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम AFT Lucknow द्वारा दिए गए एक जजमेंट पर चर्चा करने वाले हैं, जो जजमेंट जुड़ा हुआ है फैमिली पेंशन और special Family Pension से। देखिए, जब पेंशनर रिटायर होते हैं उसके बाद में उनको पेंशन दी जाती है, लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं कि सर्विस में रहते हुए सर्विस की वजह से उनकी जो है यहाँ पर जान चली जाती है। किसी भी वजह से हो सकता है, मेडिकल ग्राउंड भी हो सकता है या दूसरे ग्राउंड भी हो सकते हैं। यानी एट्रीब्यूटेड और एट्रीब्यूटेबल जो दोनों कंडीशंस हैं, एग्रीवेटेड और एट्रीब्यूटेड, उस कंडीशन के तहत अगर यहाँ पर डेथ हो जाती है सर्विस पर्सनल की, तो देखिए उनकी फैमिली को यहाँ पर special Family Pension दी जाती है। तो देखिए यही एक सबसे बड़ा यहाँ पर पॉइंट था कि उनको जो है ordinary family pension दी जा रही थी, जबकि उनकी डिमांड थी कि उनको special Family Pension दी जाए। देखिए पूरा केस क्या था वो हम आगे जानेंगे, पूरा देखेंगे इस जजमेंट में क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट रही। अभी हम शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए जो जज थे वहाँ पे आप देख सकते हैं, honourable justice mister Anil Kumar member J, honourable major general Sanjay Singh member A. जो केस था वो श्रीमती रेखा देवी जी द्वारा डाला गया था और उनके जो हस्बैंड थे लेट अशोक कुमार जी, वो बुलंदशहर उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। तो देखिए उन्होंने केस डाला यूनियन ऑफ इंडिया के खिलाफ, chair chief of the army staff, officer in charge records brigades of guards, pcda Prayagraj Allahabad. तो देखिए पहले इसके लिए देखते हैं कि उन्होंने किस किस रिलीफ की मांग की। उन्होंने बोला कि जो एजी ब्रांच है उसके दो लेटर हैं, ये लेटर और जो 2009 का था और एक लेटर जो 2016 का था, कि उन दोनों को क्वेश किया जाए, यानी उन दोनों को समाप्त किया जाए। एंड डायरेक्ट द रेस्पोंडेंट्स, और रेस्पोंडेंट को डायरेक्ट किया जाए to grant special family pension to the applicant as per her entitlement. और जो उनका एंटाइटलमेंट है special Family Pension का, वो उनको ग्रांट किया जाए along with its arrears with interest, और जो उनका एरियर बनता है इंटरेस्ट के साथ उनको लौटाया जाए। Any other relief which the honourable tribunal may think just and proper may be granted to the applicant. और अगर माननीय एएफटी को लगता है कि कुछ और भी ऐसे बेनिफिट्स हैं जो दिए जा सकते हैं तो वो दिए जा सकते हैं। Cost of case may be awarded in favour of the applicant. देखिए जो भी केस में पैसा लगे वो in favour of the applicant हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर उन्होंने 10 लाख रुपए का जो है कंपनसेशन की मांग की थी।
तो अब हम देखते हैं केस की ब्रीफ हिस्ट्री क्या है। देखिए, जो एप्लीकेंट्स हैं उनके husband brigade of the guards regiment में एनरोल्ड हुए थे 25/10/1994 को। उन, जब वो सर्विंग कर रहे थे with 11 guards, he was admitted to 172 military hospital Gurdaspur. तो वो मिलिट्री हॉस्पिटल गुरदासपुर में एडमिट होते हैं। Where during the course of investigation उनको पाया गया कि उन, वो सफरिंग कर रहे हैं, वो प्रॉब्लम है उनको, बीमार हैं वो, constipation, altered bowel habits and bleeding per rectum. तो देखिए, इस बीमारी के बाद उनको ट्रांसफ़र किया गया वेस्टर्न कमांड को Chandigarh and diagnose to have adenocarcinoma rectum, यानी उनको जो है कैंसर के लक्षण देखे गए थे वहाँ पर। He was transfer to the army hospital R and R New Delhi for surgery of anterior rectal resection. Resection. After surgery he was sent to command hospital southern command Pune for adjuvant chemotherapy and radiotherapy. देखिए, जिसको कैंसर की कंडीशन होती है तो उसको कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी दी जाती है। On being transferred from command hospital southern command Pune to base hospital, जब साउदर्न कमांड पुणे से वो बेस हॉस्पिटल आ रहे थे दिल्ली कैंट, ही डाइड इन रूट। तो वो रास्ते में ही उनकी क्या है, मृत्यु हो जाती है, और वो होती है 10 नवंबर 2000 को। After death his wife was granted ordinary family pension vide PPO number दिया गया है 2001 से। तो देखिए, उनको नेक्स्ट मंथ से जो है ordinary family pension जो है ग्रांट की जाती है। Claim for grant of special family pension was rejected vide letter dated 9/10/2001। देखिए, 9/10/2001 को उन्होंने special Family Pension के लिए जो अपनी मांग रखी थी वो यहाँ पर रिजेक्ट कर दी जाती है। Accordingly applicant preferred first appeal dated 22/12/2007। तो देखिए, अब उसके बाद में जो एप्लीकेंट हैं वो पहली अपील करते हैं बारह, सॉरी, बाईस दिसंबर 2007 को, जो रिजेक्ट कर दी जाती है 27 फरवरी 2009 को, on the ground that since death in respect of applicant husband has no relation to the military duty, यानी क्योंकि उनकी डेथ जो है मिलिट्री ड्यूटी से कहीं भी कंसर्न नहीं है, लिंक नहीं है, इस वजह से उनकी जो अपील थी वो कैंसिल कर दी जाती है। आफ्टर रिजेक्शन उन्होंने दोबारा अपील की 2015 में, जिसको 2016 में फिर कैंसिल कर दिया गया, stating that the disease with the applicant's husband was suffering was neither attributable और nor aggravated by the military services, कि जो भी उनकी देखिए बीमारी थी वो कहीं भी मिलिट्री की वजह से हुई ऐसा कहीं भी नहीं है। तो it is in the perspective that this O A has been filed for grant of special family pension. इस बैकग्राउंड में यहाँ पर ये ओ ए जो है फाइल की गई थी।
तो देखिए यहाँ पर जो बेंच है उसने माना, जो कोर्ट है उसने माना that the time at the time of enrolment, कि जब भर्ती हुए थे applicants husband was thoroughly examined by medical board. एक बोर्ड होता है उसमें उनको प्रॉपर चेक किया जाता है, and he was found absolutely fit, और वो पूरी तरह से फिट उसमें पाए गए थे, तभी उनको सर्विस में लिया गया था। And the carcinoma occurred and aggravated by the military services. और देखिए ये जो उनको कैंसर हुआ है ये उनको aggravated by the military services हुआ है, यानी जो माहौल है मिलिट्री सर्विसेज का उसके कारण हुआ है। Further submission of learned counsel for the applicant that since applicant's husband died en route, और देखिए सबसे बड़ी पॉइंट यहाँ पे यह है कि जब उनकी मृत्यु होती है, देखिए वो एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल को शिफ्ट किए जा रहे थे, तो इस कंडीशन में होती है, तो his death should be recorded as the attributable to military duty and in these circumstances applicant is entitled to special family pension. तो देखिए क्योंकि एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल जाते हैं उनकी डेथ होती है, तो देखिए इसको एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस माना जाना चाहिए और एप्लीकेंट को जो है special Family Pension मिलनी चाहिए। देखिए और भी बहुत सारे यहाँ पर कंडीशन थी। देखिए आर्मी रूल कहता है कि भाई special Family Pension कब दी जाती है, आप सभी को पता है कि special Family Pension जो है 30% से नहीं होती है, वो 60% होती है, यानी डबल फैमिली इसमें पेंशन दी जाती है। देखिए ये और भी कुछ निर्णय थे जो यहाँ पर माननीय एएफटी ने उजागर किए, लेकिन हम अब चलते हैं सीधा लास्ट में जहां पर इसका जजमेंट दिखाया गया है। देखिए बहुत सारे केसेस उन्होंने बोला कि और भी केसेस जो हैं इसमें यहाँ पर लिंक पाए गए हैं और उनका जो जजमेंट है उनका जजमेंट भी बिल्कुल सेम इसी आधार पर है। तो हम कह सकते हैं कि इनको जो फैमिली पेंशन मिलनी चाहिए वो family pension. We find that there are catena of judgments of the tribunal, high court, supreme court that her claim on point of attributability, therefore death of her husband was attributable to military service, enabling him her to grant the special family pension. और देखिए यही कंडीशन है कि उनको special Family Pension जो है ग्रांट की जाए। तो लेकिन अब हम जो 1920 पॉइंट्स हैं ये पढ़ लेते हैं। Respondents contention that opinion of pension sanctioning authority and appellant authority are not in favour of applicant is on unfounded grounded grounds as with regards to non attributability no reason has been assigned by the authorities who adjudicated and rejected claim of grant of special family pension. तो देखिए यहाँ पर उन्होंने माना वी फाइंड, जो कोर्ट मानता है, more support from the judgment of the division bench of the Delhi high court की डिवीजन बेंच का जजमेंट था in case of Shrimati Reshma Devi versus Union of India 2019 में, in the where in in the fact that circumstances are similar to the case in hand. तो देखिए ऐसे ही जजमेंट जो है, जो दिल्ली डिवीजन बेंच का जो कोर्ट केस था वही सेम जो केस है इससे मिलता जुलता है। तो there is no medical opinion as to when actually the cancer started. जहां पर देखिए कहीं भी क्लियरिटी नहीं है कि कहां से कैंसर स्टार्ट हुआ, when it was detected and spread. However we are in the of the view that in view of posting of applicant husband, कि ये जो हुआ होगा एप्लीकेंट की पोस्टिंग इधर उधर होती है, उसके हस्बैंड की पोस्टिंग, तो उसकी वजह से जो है कैंसर डेवलप हुआ होगा और फैला होगा। तो देखिए उन्होंने यही कहा कि और जो उनकी डेथ होती है वो भी ट्रीटमेंट के दौरान और एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल शिफ्ट करते समय होती है। In view of the above O A is allowed and she is entitled to special family pension. और देखिए साथ में एक लाइन और यहाँ पर जोड़ी गई, the respondents are directed to calculate and grant special family pension to applicant from the three years proceedings the date of filing the O A, यानी 7 फरवरी 2022 में ओ ए फाइल की गई थी, उससे 3 साल पहले का आपको एरियर। और देखिए अभी मार्च च-, अ, 2023 चल रहा है, तो 3 प्लस 1 यानी 4 साल का उनको टोटल मिला के एरियर दिया जाएगा। The respondents are further directed to, to pay the aforesaid amount within a period of 4 months from today. और आज की डेट से 4 महीने के अंदर ये आपको पेमेंट करना है। और अगर आप लेट होते हैं, देरी करते हैं, तो डिफ़ॉल्ट विल इंटरेस्ट 8%, यानी आपको 8% इंटरेस्ट लगा के वो पैसा देना होगा। तो देखिए यहाँ पर देखिए पिछले 4 साल का एरियर प्लस हर महीने जो है डबल पेंशन, ये एक बहुत ही अच्छा जजमेंट है माननीय एएफटी का। देखिए बहुत सी ऐसी कंडीशंस होती हैं, देखिए उन्होंने पहली बार अपील की, सेकंड टाइम अपील की, दोनों अपील रिजेक्ट कर दी गई। तो देखिए जब उनकी डेथ होती है 2020 होता है और जब जजमेंट आता है दो हज़ार तेईस, सॉरी दो हज़ार होता है और जजमेंट 2023 में आता है, तो देखिए 23 साल लगे उनको, लेकिन अपने हक की लड़ाई के लिए वो फाइनली वो जीती। Slow and steady wins the race, आप सभी को पता है। तो देखिए अगर आपको पता है कि आप सही हैं, आपको अपने बारे में नॉलेज है कि भाई हमारे किस किस कंडीशन में क्या होता है, तो देखिए नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है। और यही कंडीशन थी कि वे जो हैं अपना केस जीत पाई और उनको एरियर भी मिलेगा, लेट हुए इंटरेस्ट भी मिलेगा और हर महीने डबल पेंशन मिलेगी। तो देखिए बहुत अच्छा जजमेंट है। अगर आपको भी ये जजमेंट पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।